तो दोस्तों यूपीएल के बारे में बात करेंगे। कंपनी ने buyback का अनाउंसमेंट किया है, buyback कितना कर रहे हैं सब कुछ दोस्तों इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम स्टॉक प्राइस के बारे में बात करते हैं। मार्च दो को एनएसई में यूपीएल लगभग छह सौ नब्बे रुपए के आसपास बंद हुआ है और जो buyback जो कर रही है यूपीएल वो कर रही है एट हंड्रेड सेवेंटी फाइव रुपीज में, जो कि एक अच्छा खासा प्रीमियम है। छब्बीस परसेंट से ज्यादा का प्रीमियम में कंपनी यूपीएल जो है वो buyback कर रही है। लेकिन buyback में टेंडर नहीं होने वाला है। जैसे कि जो हमने देखा टीसीएस का buyback साढ़े चार हजार रुपए में, तो अगर आप टेंडर करते हैं तो आपको साढ़े चार हजार रुपए मिल जाएँगे। तो वैसा यहाँ पर यूपीएल के केस में नहीं होने वाला है। कंपनी buyback करेगी लेकिन वो open market रूट से करने वाली है, मतलब वो स्टॉक एक्सचेंज से ही खरीदती रहेगी। यहाँ पर आपको मैं ध्यान दे दूँ, आ, कुछ सालों पहले जैसे रिसेंट में ही इनफैक्ट जैसे इंफोसिस ने buyback किया हुआ था, तो यहाँ पर एट सेवेंटी फाइव जरूरी नहीं है उसी भाव में करे, जो भी स्टॉक प्राइस चल रहा होगा उसके हिसाब से वो करते रहे। इनफैक्ट लोअर भाव में भी अगर उनको स्टॉक मिला तो भी वो buyback कर सकते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज रहेगी, ये मैक्सिमम buyback price है। तो अगर आपके पास लेट से यूपीएल का शेयर है तो ऐसा नहीं होने वाला है कि आप एट सेवेंटी फाइव में टेंडर कर देंगे और कंपनी आपको पर शेयर एट सेवेंटी फाइव दे देगी, तो वो ऐसा इस बार नहीं होने वाला है। कंपनी स्टॉक मार्केट से ही खरीद लेगी जो भी अपने शेयर है। तो ये चीज का आपको ध्यान में रखना है। दूसरी चीज, buyback इस बार ग्यारह सौ करोड़ का होने वाला है। जो हमने पिछली बार रिसर्च किया था, इससे पहले जो हमने प्रीव्यू वीडियो बनाया था जहाँ हमने दो हज़ार चौदह, आठ साल पहले का एनालिसिस किया था, तो उस समय में दो सौ तिरासी करोड़ का उन्होंने buyback किया हुआ था। उसके हिसाब से अगर आप देखें तो थ्री टाइम्स से भी ज्यादा बड़ा इस बार buyback कर रही है यूपीएल, मतलब एक बड़ा buyback है। पिछली बार दो हज़ार चौदह की तुलना में one point six five percent paid up capital है। यहां पर आउटस्टैंडिंग शेयर्स जो है वो डाउन हो जाएँगे, कम हो जाएँगे, आ, लेकिन यहां पर जो भी टाइमलाइंस है वो अभी तक आई नहीं है। जैसे जैसे आती रहेगी हम आपको बताते रहेंगे। बट मेन इंपॉर्टेंट चीज वही ध्यान में रखिए, आप टेंडर करते हैं तो वैसा इस बार नहीं होगा, स्टॉक मार्केट के थ्रू में ही कंपनी जो है अपने स्टॉक खरीदने वाली। लेकिन फिर भी इसके क्या मतलब है, देखिए buyback जनरली एक पॉजिटिव मैसेज सेंड करता है। कंपनी ने आठ सौ पचहत्तर, भले ही ये मैक्सिमम buyback price रखा है, लेकिन कहीं ना कहीं कंपनी शायद ये भी सोच रही है कि स्टॉक आठ सौ पचहत्तर में भी अंडर वैल्यूड है। हो सकता है buyback उससे कम प्राइस में भी करे, उनको उनके लिए और अच्छा है जितने कम प्राइस में वो करे। तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज है कि उनको अंडर वैल्यूड कहीं ना कहीं लग रहा है।
Legendary investor mister Warren Buffett, उनके बारे में हमने कुछ वीडियोस बनाए हुए थे, आप देख सकते हैं। तो वहां पर उन्होंने कहा था कि buyback में जो शेयर होल्डर्स हैं उनकी ओनरशिप बढ़ती है। तो जैसे एप्पल में 5.39% उनका स्टेक था और वो बढ़कर 5.55% हो गया। उन्होंने कुछ स्टॉक नहीं खरीदा, लेकिन एप्पल चूंकि buyback करती थी तो उसकी वजह से जो नंबर ऑफ आउटस्टैंडिंग शेयर्स जो है वो कम हो जाते थे, तो ओनरशिप आपकी इंक्रीज हो जाती है। दूसरी चीज फंडामेंटल इन्वेस्टर्स के लिए भी अच्छा है buyback, क्योंकि अर्निंग पर शेयर बढ़ जाती है, क्योंकि नंबर ऑफ शेयर्स कम, कम हो जाते हैं, अर्निंग ऊपर रहता है, शेयर्स नीचे रहते हैं। डिवाइड करें तो शेयर्स कम हो जाएंगे तो ईपीएस बढ़ जाएगा, ईपीएस बढ़ जाएगा तो प्राइस अर्निंग रेशियो कम हो जाएगी, तो फंडामेंटल अच्छा है। रिटर्न ऑन इक्विटी ये भी इंक्रीज हो जाती है। अलग-अलग वीडियोस में इन सब के बारे में मैंने डिटेल में बताया हुआ है दोस्तों, आप देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट चीज है ये, एक पॉजिटिव मैसेज जरूर देती है, लेकिन हाँ कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि शायद मैनेजमेंट को अपना स्टॉक 875 में हो सकता है अंडर वैल्यूड लग, लग रहा हो, लेकिन मार्केट ऐसा ना सोच रही हो। ये भी एक चीज है। बहुत बार ऐसा भी हुआ है, कंपनी ने, कुछ कंपनियों का हमने देखा है डेटा जहां पर कंपनियों ने buyback किया है लेकिन buyback के बाद भी स्टॉक प्राइस गिरा है, ऐसा भी होता है। मैनेजमेंट को हो सकता है स्टॉक प्राइस अंडर वैल्यूड लग रहा हो, लेकिन मार्केट को शायद ना लग रहा हो। आप अपने क्या व्यूज बताते हैं, आपको क्या लगता है एट सेवेंटी फाइव में भी या उसके आसपास भी यूपीएल एक अच्छी वैल्यू बाई होगा, या फिर आपको क्या लगता है कि स्टॉक महंगा होगा? Buyback पर अपनी राय जरूर बताइए कमेंट सेक्शन में दोस्तों। धन्यवाद आपके समय के लिए। Thank you very much.